नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपने चैनल इंटरनेशनल अफेयर पर। तो दोस्तों, यूक्रेन में अभी भी कई भारतीय छात्र फंसे हुए हैं, जिनकी निकासी के लिए भारतीय सरकार लगातार अभियान चला रही है। ये छात्र पोलैंड और रोमेनिया के रास्ते अपने घर लौट रहे हैं। भारत सरकार यूक्रेन के राजदूत और अधिकारियों से लगातार संपर्क में है, लेकिन इसके बावजूद लोगों को वापस लौटने में कई तरह की मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। कुछ मेडिकल छात्रों ने आरोप लगाया कि यूक्रेन पोलैंड बॉर्डर के चेक पॉइंट पर उन्हें प्रताड़ना का सामना करना पड़ रहा है। छात्रों ने कहा कि उन्हें कड़ाके की सर्दी में किसी कैदी की तरह रखा गया है और खाना, पानी और शेल्टर के लिए मना कर दिया गया है। उन्होंने दावा किया कि बॉर्डर गार्ड उन्हें गालियां दे रहे हैं क्योंकि भारत ने यू एन एस सी में यूक्रेन पर रूसी हमले के खिलाफ निंदा प्रस्ताव पर वोटिंग में शामिल होने से इनकार कर दिया था। छात्रों ने कुछ वीडियो शेयर किया जिसमें यूक्रेनी सैनिक खौफ पैदा करके हवा में फायरिंग कर रहे हैं और छात्रों को धक्का देते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं कुछ नागरिकों का दावा है कि यूक्रेन के आम नागरिक भी उनसे बुरा बर्ताव कर रहे हैं। कई भारतीय छात्र अपने घर लौट चुके हैं, जबकि हजारों की संख्या में अभी भी पोलैंड की सीमा पर मौजूद है। ये छात्र ट्रेन, कार, बस या रातों रात पैदल चलकर पहुंच यहाँ पर पहुंचे हैं। रविवार को करीब दो सौ पचास छात्र पोलैंड के चेक पॉइंट पर पहुंचे थे। आपको बता दें कि पोलैंड ने भारतीय नागरिकों को अपने देश में आने की अनुमति दे दी है। वहीं इन भारतीयों को पोलैंड के एक होटल में ठहराया गया है, लेकिन सरकार अभी भी यूक्रेन में फंसे हजारों छात्रों के लिए चिंतित है। कई छात्र कीव और लवीव में अपने कॉलेज हॉस्टल की ओर जा रहे हैं। इसी तरह टेनीपोल शहर के छात्र रोमेनिया बॉर्डर पर इकट्ठे हो रहे हैं, जिसमें हरियाणा के हिसार और फतेहाबाद की कई लड़कियां शामिल है। वहीं रूसी वहीं रूस और यूक्रेन के बीच एक अच्छी खबर आई है कि रूस और यूक्रेन में जारी जंग लगातार नए इलाके को चपेट में ले रही है। कीव और खार्किव में रूसी और यूक्रेनी सेना के बीच आमने सामने की लड़ाई हो रही है। इस बीच यूक्रेन ने बेलारूस की राजधानी मिन्स्क में रूस के साथ बातचीत की सहमति दे दी है। रूसी मीडिया ने बताया कि यूक्रेन भी मिन्स्क में अपना प्रतिनिधिमंडल भेजने के लिए राजी हो गया है। इससे पहले यूक्रेन सरकार ने रूस के साथ बातचीत के लिए किसी अन्य देश का चुनाव करने की शर्त रखी थी। वहीं युद्ध के चौथे दिन रूस और यूक्रेन दोनों अपने अपने दावे कर रहे हैं। यूक्रेन ने दावा किया है कि उसने खार्किव शहर के अंदर घुसी रूसी सेनाओं का खदेड़ दिया है। वहीं रूस ने दावा किया है कि उसने यूक्रेन के एक बड़े हिस्से पर अपना कब्जा जमा लिया है और जल्द ही कीव पर भी उस कब्जा जमा लेगा। खैर, आपका क्या राय है पूरे इस घटना पर? आप अपना राय कमेंट में जरूर बताएं और इस तरह खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल इंटरनेशनल अफेयर को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप अपडेटेड रहें वर्ल्ड और डिफेंस के तमाम खबरों से और रूस और यूक्रेन के छोटे बड़े के तमाम खबरों से।